हेलो फ्रेंड्स स्टड़ी विद देव लिमाव को स्वागत है जैसे आप जानते हम अभी प्राजिन भारत की स्रीज सुरू कर रहे थे और इसमें मैंने आपको महाजनपत काल तक बताया था हमने लाष्ट पड़ा था घंतानयंद की मिर्ट्यव और घंतनको चंटरगुस मा parab का इकारण और है कि वह जटा का बिकास नहीं दीट पाता है जिससे वह उसका फायदा ठाते हैं और उसकी गहनमन की मिर्तियों के बाद मौरिवंस की सापना वो कर देते हैं ठीक है फ्रेंट तो कलम में पढ़ा था महाजन बद काल के बारे में आपको मैं थोड़ा पढ़ाया था आज मैं उसके वस्तुनिस्ट आपके सामना लिकाया हूँ जो कि NCRT पर आधरे लुशन से मैंने लिए सबसे पहले अरे मैं उसके बाद सिकंदर ने किया जो कि यूनानी था ठीक है, इसलिए कई बचों ने पूझा था कि सिकंदर ने कब किया, तो सिकंदर ने थीज़ इसा पूरो किया, सिकंदर ध्यान के दूसरा आकरमना करता था और पहला यूरोपिया था, ठीक है, पहला यूरोपिया था और दूसरा विदेशी था, क्योंकि पहला विदेशी इर करना है तो मैंने कल आपको जो महाजनपते 16 उनकी राज़ Penny नहीं बताइए तो आझ आपको उनकी राज़धार नी बता देता हूं तो वह पर दीए जो मालत इंप से कल फटा था पेड़े देख लिजिएगा ठाकि आपको फट्र next नहीं तो गांधर में रby प्रिय outlet निकांति फ्रेंट्स गांदार के राजनेति खां तक्सिला ठीक है तक्सिला यह सिच्छा केंद्र भी था तक्सिला इसका चौथा वाला हो जाएगा तो एका चौथा हो जाएगा ठीक है सूर्सेन जो जगह है सबसे पहले हम वह पढ़ेंगे कि सूर्सेन जगह कहां है और सू किसरे दिया है वस तो वस का किया है फ्र gwरस को संभी ठीक है को संभी यूप अबstar We सब्देश स्रावस्ति भी उत्रप्रदीस में ठीक है तो आप इवाला इस का अंसर सही कर लें इसके बाद देखें, दूसर परशन पूचा है, हर्यक वंस के किस सासक को कुणी कहा जाता है, तो कुणी क और असोग चंड में नकल बताया था, आपको अजास हत्रू कहा दे थे, ये पितरहंता वंस के रूम में माला जाता है, हर्यक वंस में पहले आये थे कौन? पहले कौन नगर की स्ताबना की, तो पाड़ी पुत्र नगर की स्ताबना उदाइन ने की थी, उदाइन ने पाड़ी पुत्र की नगर की स्ताबना की और उदाइन ने इसको मगत की राजधानी भी बनाया था, पाड़ी पुत्र का वर्तमान नाम क्या है? पटना है, ठीक है? आपको आ जत्या बहुत संगिति में चार बहुत संगिति क का आयोंजन इसके बाद पांचो परस्ली का है 323 इसापूर सिकंदर महअनकी मिर्तियो थे म refer다ura बाद में इनकी मिर्त्यो भुई थी ध्याना बेबिलों में तेन की मरती होई थी द्धान दिना 323 सपूर और 326 अठा उसके तीन साल बाद इनकी मेंरती होई क्योंकि इस उसन में हम पीछे के तरब जाते हैं इनके बारत में कम से कम डेट साल रहे भारत में स्क्राइलित है जेलम भितासतै क्या दूरा था एलखंडर गेत इसके बाद देखे च्छाटवा शिकंदर महान एलक्जंदर गेट एवं पॉरस के बीच और युद्द वाता वो जहलम के किनारी वाता मैं ना पताया था आपको बीच में जहलम न दे थी यह जहलम न दे थी और यहाँ पर पोरस के सेना थी, यहाँ पर सिकंदर के सेना थी तो सिकंदर ना इसको पार करने से मना कर दे था, ठीक है इसको पार करने से मना किया था, तो यह जहिलम नदीज, इसका पुराना नाम क्या था फ्रेंज, वितस्ता था, इसका पुराना नाम था, ठीक है, तो वितस्ता इसका पुराना नाम था, ठीक है, जहिलम, इसको हाइडे स्पीच का यूदु भी कहते हैं, आप इसको पढ़ लेंगे, ठीक है, इसके बाद देखे, किस पर्फम नगरिकर्ड जब हम पड़ते हैं तो सब्सक्रथा हुआ यह लगता उत्रे काले झालिक पाउbringen की ऐंदी глаза था हमारे पस मैं आपको पता टाए एक वह रॉनी वाले आयते एक बरतन आये थे गेरो वाले गेरो वंडी एक आये थे कौन से चित्रे दूसर ठीक है तो यह आपको पता होने चीए गेरो वंडी मिद्भान से पूर वैदिक काल के बारे हम पता लगता है और काले रंग के जो है पॉलिस वाले जो बरतन है इनसे में दुतिया नगरी करण मह नगरीकर्ण इनसे में जनकार्य प्राप्त होती है यह फो मिलता है पॉलिस वाले बरतन इसके बाद देख़िए पाली ब्हável भासा में लिखेगे थे जैन प्राकर्ण में लिखे दे लिके रिए तो उसको याद रखेंगे इसको नोट कर लो ठीक है इसके बाद लिखा है उजयन का प्राची नाम था अवंतिका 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 उजयन मध्यपरदेष में और उजयन मध्य परदेश, यहाँ पर कुम्मेर लगता है उजेन चिपरानदी किनारे, आपको पता हूने हैं इसको नोट का लूआ अप, उजेन जो है, वो चिपरानदी के किनारे है, MP मध्य परदेश में इसका प्राचिन नाम क्या था? अवन्ति का था, ठीक है, अवन्ति का इसका प् प्रवाद बग्ता महापदमनंद ठीक है जिनके पास सोने के अकूद भंडार थे ये कतासरी सागर में सोम देव ने लिखा हुआ है ठीक है महापदमनंद थे इसके बाद लिखा है ग्रीग युना लिखा को द्वारा किसे अगर्गमीज जेन्डरमीज का गया अगर्मीज का अपने भास में इनको नाम दिया घनानद को छिक है कंई धनानन भी लिखा लेकिन घनाननंद आप इसको पढ़ लेगे ठीक है इसके बाद देखिए प्राचिन भारत में पहला विदेशी आकर्मन ठीक है तो यहाँ पर वो कसन आ गया है प्राजीन भारत में पहला विदेशी आकर्मन जो किया गया था फ्रेंड्स वो किया गया था किसके द्वारा वो किया गया था इरानियों के द्वारा ठीक है और इरानी इरानी न कब क्या था पांसो अठारा कर देंस करहां इसके बाद लिब Sभी अ completely अर्माईबी ध्यांदेना ऑला और माईक लिपी इरान के थी यह अकणमन के बात प्रसिद्वी तो एक आकरमन का एक फायदा ये मिला कि भारत में इरानी का परचार परसार भट ठीक है इसके लिश स्पारब भारत में दूसरा बिज़े से आकर्मन किसके द्वारा हुआ तो यूनानी द्वारा ठीक है जिनको यूनानी ये यूरूपे कंड़े द्वारा हुआ यूनानी द्वारा किया गया दूतिया आकर्मन ठीक है यह मैसेडों नहीं आई आकर्मन भी इसके बाद या मकदूनिया आक सकने भारतिया भूबाकु जीतने के बाद उसे फारस अमरज़का 20 two-man antibody ठीक है daddy हाक मनी वुथा किस योच फार्स अमरज़का by so man 源 है तो भारतिया भूबाकु जीतने के बाद इसको फारस अमरज़का 20 का लिए था जो कि पहला विदेशी भी कहा जाता है इसके बाद 200 लिखा है हाइडे स्पीच अवितस तक कई दो सिकंदर पूरस की बीच वा था इसमें सिकंदर की जीत वी थी ठीक है और सिकंदर प्रभववित हो गेता पूरस से उसके पाद उन्होंने अपना राज जो उसका रास्ता वो उसको वापिस कर दिया था सिकंदर ने भारत पर आकरमन किया 326 इसापूर ठीक है घंणानद के समय ध्यान देने जब सिकंदर ने आकरमन किया उस समय नंदवंस पर घंणानद का सासन था ये एक्जाम में पूछा जाता है important topic है आप इसको लिख देंगे ठीक है इसके बाद देखिए हमने फिर मैच करना है कुछ सतरवा है बिंबिसार हरेकवंस काला सोक सिसुनागवंस महापदमन बिंदु सार ये किसका ठीक है तो देखिए बिंबिसार मैंने कल बताया था बिंदु नहीं बिंबिसार हरेकवंस सही है पहला सासकता काला सोक सिसुनाग बिल्कुल सही है महापध्मनन्द नंदवंस कथा और बिंदुसार मौरे नस तो महापध्मनन नंदवंस वोग गया बिंदुसार मौनेका हो गया ठीक है इसके बाद मैच होगे है मौरे हम आगे पढ़ेंगे तो मैच वाले का आंसर हो जाएगा कौन से वाला ठीक है आप देखें इसके बाद उपि में और मालम मध्याप्रदेश में अवंथी ठीक है अवंथी का तो ये राजधनिया आपस में सही मिली भी है आप इसको याद रखेंगे और ये एक्जाम में फूछा जाता है फ्रेंज्सौ आप इसको याद रखें आप के नीच चार-पांद राजनी खासर मगत की जो राजनी थी प्राणबिक राजनी थी गिरिवरज ठीक है गिरिवरज भिहार ठीक है ना मगत की प्राणबिक राजनी का थी फ्रेंट्स गिरिवरज थी आप इसको इंपोर्टन करेंगे सोरे ये बिहार में है हां बिहार गया मैं बिहार बिहार में ठीक है गिरिवर्ज इसकी मगत की राजदानी ती प्राणबिक राजदानी उसके बाद उदाइन पाट्डी पुत्र ले गए और कुछ राजा अलग जगा ले गए तो यह प्रशन एक्जाम में पूछा जाता है जैसे कि 19 प्राणबिक राजदानी का थी तो फ्रे इनने पार्टी पुत्र नगर की इस्ताबन भी की थी जिसको वर्तमान में पटना कहते हैं और इसके राजदाने भी इनको बनाई थी तो यह इंपोर्टेंट प्रस्न आपके लिए यहां से बन जाता है इसके बाद 16 महाजन पतों की सुचिव लब्द है तो ठीक है यह अच्छे थी उनके पास हैना थी ठीक है इसके बाद देखिए पर्थम मगज सामराज का उतकर्श कावगा तो छटी सदी इसापूरू ठीक है छटी सदी इसापूरू का तात्पर क्या होता है आप देखिए 600 इसापूर से 501 इसापूर ठीक है ध्यान देना जरा कभी भी अगर मैं छटी इसापूर बोलू छटी सदी इसापूर छटी सदी भी सदी मतलब 100 वर्स का समय ध्यान देना केवल छटी बोलूगों तो 6 एगा छटी मतलब 6, सदी मतलब 600 इसापूर तो 600 इसवपूर में हम पीछे की तरफ जाएंगे फ्रेंट्स यहां पर दिहांदे ना 500 इसवी तक मतलब 600 इसवपूरो से 501 इसवपूरो को हम 6डी सदी इसवपूर बोलेंगे ठीक है फ्रेंट्स उसी परकार अगर 4 मैं बोलू तो 4 इसवपूरो करत क्या होगा 400 से 301 इसापूर हो ठीक है चोथी का अर्थ हो जाएगा 400 इसापूर से 300 इसापूर के बीच का समय बोलेंगे चोथी ठीक है तो मगत का जो उदैवा इसका 20 वाला सही है 6 सदी इसापूर हो ठीक है सदी मदद 100 वर्ड का समय होता है ध्यान देना आप इसको सब्सक्राइब तो चारों सब्सक्राइब उस समय यह फिट बैठती है तीज़ों गहनानन से भी जनता को कुछ और यह राजा और उसके राज़ा ठीक है तो प्रध्योत उदाइन प्रसेंजीत और अजास चारों देना कभी कभार यह फूझ देता है कि कौन सा राजा बुद्ध के समकालिन था इसी में आपको पताता हूं में जहां देना बुद्ध के समकालिन दो राजा होएं परसित मैं आपको बता चुका हूँ बताईए मगत के वंस्तुनी यहां पर बात हुई है आपर राजे की बात हुई है द्यान देना 16 महाजनपत में किस महाजनपत के थे मगत के थे और मगत में आएगा किस वंस के थे तो मगत में किस वंस के थे हर्यक वंस के थे ठीक है आप इस समझ उदाइन का है B देखिए उदाइन किस राजय के थे वस के ठीक है वस राजय के ध्यान देना राजया पूछा है यहाँ पर अगर उदाइन का वंस पूछेगा तो उदाइन का वंस कौन सा है आपको पता होना चीए बताइए उदाइन का वंस कौन सा है हरयकवंस ठीक है इसके बाद देखेंगे परसंजीत कौसल के थे कौसल जिसकी राज़नी में आप वो कहां बताई थी कौसल की स्रावस्ती बताई थी कहां उजयन में ठीक है और अजाज सत्रू जो थे वो किसके थे भरेंट्स डी का क्या जाएगा है अपर डी का हो जाएगा पहला मगत के ठीक है तो मगत पर सासन करने वाले अजाज सत्रू थे जो कि सबसे बड़ा राज़न्स भी रहा था ठीक है तो अजाज सत्रू आप समझ विएँगे इसको इसको इसके बाद देखें हमने मिलाना है 26 26 26 26 क्या है अभी लेखिया साक्षे से प्रकट होता है कि न 27 प्रस्न उपर ठीक है 27 कह रहा है कि पहला इरानी सासक जिसने बहरत के कुछ भाग को अपने अधिन के टो डीरीयस था जिपहला इरानी था 58 इशखवव में अकरमार्य के या इरान के थे 58 इसखव और ध्यान दिना मगत के राजा ये वाला छबी अठाइसवा प्रशन है कि मगत के राजा अजा सत्रुक का सदेव किस गर्ण राजा के सास युद्रा ठीक है तो अजा सत्रुक का जो हमेशा युद्रा ये हमेशा लड़ाई है वज्जी संग से रहे वज्जी के राजानिती वैसाली यूपी मे एक एता इसरत, जिसमें गदा जैसा हतिया जुड़ा होता था तथा मासिला कंटक या पźथर भैगने वृद्धियांद नाम गुपत हतिया को परिवक किहा थो, ठीक, आजाशा सत्रů ने किया था, ठीक है रत मुषला और मासिला प्तर फैंगने वाले हतियार और एक ऐसा रद्ध का यूज क्या था यूद्ध में जिस पर क्या होता था फ्रेंड्स जिस पर गदा जैसा हतियार जुड़ा रद था ठीक है किसके बुरूद वज्जे संग के बुरूद जिसकी राजा निकांती वैसा ले ठीक है तो अजास अ यूद्ध आपस में यह जनपत लड़ते रहते थे अपना सामराज विश्थार करने के लिए जिसमें किस सपलता किसको मिली वास्त्यूग्रूप से मगत को ही सपलता मिली ठीक है और यह फैल पाया क्योंकि मगत के पास लोही के हतियार भी थे उस समय लोहों की खो जोगी थ नंगी हत्य करवाई जाती है मौरेद वर्ण ठीक है इसके बाद भारत में शिक्कों का पर्चलन का हुआ ठीक है यह कब सुरूः तो चैसा यूशापूर जो महा जनपत काल हम पढ़ रहे थे उस समय जब सुरूः ठीक महाजन पत काल शुरूओ हो था इसके बाद निम्रा अजाओं पर बिचार कीजिये ये प्रस्चन मेंना सायद आपको पता थाभी अजास सत्र经 माधान से बुद्ध का समकालिन यह नहीं था ठीक है तो बिद्ध सारी इसमने नहीं होगा बाकि पर्संजीत जो कि कौसल के राजा थे और अजास सत्र छटी सदी इसापूर के दौरान बड़े राजय के उधाय के रूप का मुख्या करना क्या था ठीक है तो उत्तरब्रजेस और बिहार में ब्यापक लोही का उप्योग इसलिए मगद भी पनपा और लोही के उसमें काभी अकूद बंडार थे एक उभर कराया और सकति वी राजय बणा ठीक है ेसके बाद देखिए मगद सम्राप भीमिसानbn ने राजवेज़े जीवक को किस राजय की राजय की चिकषा के लिए उन्हों के लिए जीवक वूष सकता है आप ध्यान में रखिए इसके बाद देखिए किस सासक ने अवंति को जीत कर मगत का हिसा बनाया मगत का तो सिसुनाग वंस ठीक है सिसुनाग ने मनाया था अवंति को जीता उन्होंना मगत का हिसा बनाया ठीक है क्योंकि सिसुनाग मगत पर ध्यान देना तो कासी का इन और नहीं किया था तो अवंती और वस्ट का किया था आप और भी याद रखे अवंती उज्जयन और वस्ट जिसके राजने काए कोसामभी इलाबाद के पास को संभी इन दोनों का उन्हें किया था कासी वो स्वयम अपने चेतर में रखना चाहिए थे ठीक है इसके बाद एके कासी और लिच्छवी का विलाय मगर समराझ में किस ने किस ने किस ने किन पुम आई ध्यान देनास फिस कावर विलायी कर दे थे तो आजास सतरु है अजास सतरु ने और निच्वी का विल्या किया था अजास्तुर ने जो कि मगद राजे के इंदर गद हर्यक वंस में थे जिन वंस को पित्रहंता वंस कहते हैं और यह थे बिंबिसार के पुत्र ठीक है इसके बाद एक उन्चालिसवा मागसामराजी के बारे में कौन सा सही नहीं है तो कौन सा बाद पढ़ेंगे तो इसके भी एक साथ चल रही है तो पुराणों में कहा गया कि ब्रहदत वंस भी मगत पर आया था लेकिन यह प्रमानिक कहीं कहीं इत्यास को नहीं माना और सीधे हम इसलिए मगत पर पहला वंस पढ़ लेते हैं हर्यक वंस हम इसको नहीं पढ़ते हैं क ज्यांदेने प्रेंडस एक उपादी इतियास में थी और इस में लिखा भी है इकराट उपादी उसको मिलती थी रिश्यों दिसाओं से युधोई जीद के आथा ठीक है चारोई दिसाओं से जो व्यक्ति युधो जीद के आए उसको इकराट कहए थे और इकराट महापदमनु को भी कहते हैं एक राट ठीक है इसको आप नूट कर लेंगे इंपोर्टेंट है यह किसी ब एक्जाम में पूछा सकता है बड़े से बड़े और छोटे छोटे एक्जाम में ठीक है इसके बाद देखे उन्चालिसों का कथन तीसरा था गिरिवर्ज राजगरे पाढ़ले पुद्र वैसले कर इसके बाद निम्लिखित मैं से कौन सा एक इसापूरु छटी सदी में मतला चैसो सपूरु ठीक है अप्रारा में भारत का सरादिक सरी राजगर तो मगत था यूप्यस नहीं पूछाय क्यों था क्यों कि आपर लोहे के बंडार थे वहां की अर्थविवस्ता अच्छे थी इसके बाद देखिए निम्लिखित मैं से कौन से भारत पर इरानी आकमन के प्रवागर माना जाता है तो कौन से मानेगे आप खरुष्टि लिपी का परचार हुआ बिलकुल साही अर्माइक लिपी आप कह सकते हैं इसको अर्माइक इरानियों की लिपी थी खरुष्टि का परचार हुआ $ अभिलेक उत्रीण करने की कला का परचार हुआ शाय है और अुर्णी अथ समय ये अच्छे काम हुए इरानियों के आकमरण से कुछ सीखनों के मिला इस्ताविस संवंध कर आ है इस आकमर्ण ने भारत और युनान के बीच पर तक इस्ताबित समंद करा है इस्ताबित समंद करा है, बिल्कुर सही है, समंद इस्ताबित करा है इस आकमर्ण के पसिम उतर, पसिम उतर में पसिम इधर और उतर ये वाला भाग पस्सी मोतर जैसे यह है ये वाला भाग ठीक है पस्सी मोतर ये वाला भाग है तो पस्सी मोतर भारत में युनानियों की स्थापनक का मार प्रसस किया ठीक है बिल्कुल सही है क्योंकि पहले सिकंदर ने आकमने किया और सिकंदर को देखते देखते युनानी भी उसके बाद आ चोटे मुटे राजा आये उसने भारत को युनान की रियासत बनाया ये गलत है फ्रिंस सिकंदर का प्रवण नहीं था उसने भारत को युनान की रियासत नहीं बनाया ठीक है चूंकि सिकंदर यहां पर जाद समय नहीं रहा ठीक है तो ये गलत कथन है ठीक है क्योंकि पूरस क पाकिर में गंटांत्र कर जा जाता है महाजनपद में कहीं गंटांत्र कहीं राजा देखने को मिलता है जैसे बहरत में भी गनताव मک ए, रास्नावقت नहीं है, ठीक है, इसके बाद देखिए, नीमलिखित मेंसे सेनया, सेनया करते हैं, न्यमी तो इस्ताइस सेन रखने वाला, बह। इंपोर्टन डेफरेंट से, सेनया कहते हैं कि इसको बिम्विसार को, इंपोर्टन्न है, इसके बाद देखिए डेरियस पहले जिन्होंने 518 या 516 बीसी में सिंदुके तत्वर्थी भूबाग को जितकर उसे इरान का बीस्वा प्रांद बनाया उससे कितना राश्व प्राद हो ठीक इरान का इन्होंने इरान का किसको बनाया इन्होंने सिंदुके तत्वर्थी भूबाग को इन्होंने इरान का इन्होंने क्या बनाया एक उसका प्रांद बनाया ठीक है तो उससमें राजस्व की इकाई थी टैलेंट राजस्व के इकाई हो दे थी टैलेंट ठीक है तो वहां से इन्होंने इसको करे में एक प्रांत बनाए और वहां से कितना प्रांथ होधा था क्यात् थी मुद्रा की काई । त्थी ॥ जैसे इसे रुपय है उसके बाद देखे थे एसсте इरानी आकमर्णकारी इसके निर्याकस था निर्याकस सिकंदर का जल सेना बती हुआ एरिस्टोब्लस था और एना सेक्रिक्टिस था इंपोर्टेंट है महाज़ना काल में स्रेणियों का संचालक कहा जाता था स्रेणियों के संचालक को कहते है जो स्रेणियों के संचालक होते थे ठीक है या जैसे आर्मी वाली सेना के स्रेणिय जो आप कह सकते हैं बटालियन टाइप की बनाना या उस तरह की कि उसके संचालक को स्रेणियों कहते है ग्रहपदी कर धनी के सान होता है महाज़नपत काल में धनी किसान कहते थे ठीक है इसके बाद हम बढ़ रहे हैं इकानो प्रशन के और एकानो प्रशन कह रहा है हमने मिलाना है पद के नाम को उनके काम करने से ठीक है जो महाजन पतकाल में जो पद होते थे और उनके काम क्या दे अस्टकुला का काम था परामर्ज देना बिल्कुल स सौलकिक था यह सुलका देख था यह एक्जामा पूछ जाता है यह पद और उनसे सम्मंदित जो टैक्स होते थे उनसे लेने वाले ब्यक्तियों के पद नामें ठीक है इसके बाद देखें बावनों प्रस्ण कहा रहा है कि मगत के किस प्राणबिक साथ सकने राजयरेवन के ल ये कहला है इसके बाद देखें इसके बाद कहा गया स्मय कि में भिश्व का पहला गर्तंद कि स्ताबित क्यारे लिचिवी ठीक है ये गरन प्रसुन होता है कि हमने मिलाना मैं आपको दिखाए था तो देखे आप फिर मैं इवार मैप में दिखाता हूँ तो देख रहे होंगे तो कुरू यहाँ पर है देखे तो कुरू है यह तो यह कुरू हर्याना के आसपास का कुछ चेदर था आदमिक दिल्ली जो थी इसकी कुरू की राजानी देखे इंदरपरस छोटेश में लिखाए जो छोटेश में लिखाए जो राजानी है इसकी तो कुरू की राजानी इंदरपरस और इंदरपरस का वर्तमान नाम है दिल्ली इंदरपरस को ही हम दिल्ली आज कहते हैं जो की कुरू की राजानी रही थी उसके बाद देखे ये सेडी है इस और चेदी है कल गलती सेडी बोलो मैंने ये चेदी है ठीक है चेदी जो महाजन पर था चेदी महाजन पर था और इसके राजनी कांती फ्रेंड्स सक्ति मती थी उतर प्रदेश में ठीक है सक्ति मती इसके राजनी थी आप इसको याद रखे चेदि खिक है तो अन्य भी इसमें आप देख लिजेगा एक बार मैप से स्टडी कर लिजेगा अब अंति यहां पर है जिसको उज्ञान के देखिए उज्ञेन चिपराश नदी के एक्यार है एक पर नदी देख लीजिए आप, जेलम नदी भी यहीं पर है, मैंने आप कल्बत आता जेलम नदी, जिसको वितसता भी कहते हैं, जेलम नदी यहां से जाती है, और यह साइक नदी है किसके, यह सिंदु की साइक नदी है, पूरी एक सिंदु नदी है, ठीक है, जेलम झेल आप की भी चेसा अप के साल बैती है और जलम जब मिलती है नदी में शिन्दों में तो ध्यानकना मेन नदी का नाम चिनाब रहता है ठीक है अच्छा झींद्ग के किनारे बसा है स्री नगर जम्मु कस्मीर के राजनली स्री धिलम के किनारे है ठीक है आप इसको याद रखेंगे इसको हम आगे जब जोगरे पढ़ेंगे तो मैप मैप आपको अच्छे से बताऊंगा ठीक है तो बढ़ते हैं फ्रेंड्स नेक्रवर्स पमारा इसका प्रशन है जो मिलान परना था ठीक है आप देखए कुरौ के से मिलाएंगे आप कुरौ Eld Less से अभी दिखाय मैं अमेप में आपको बी का है यहां पर तीसरा आप देखिए स्क्रावस्थी ॐत्र प्रोदेश में और वस्थ स्की भर को संब्र परता है कहां इसको मिला लीजिए एंथर प्रस दौ्स आई य२ि Commission अई चत्र की जो की उतर प्रदेश में है ठीक है इसके बाद देखे कौसल क्यों जाएगी साकेद तीक है जिसको स्रावस्ति भी कहते हैं जहां पर गौतम बुने स्वराधी कुप्ति दिये और वस्त को संवी जो की इलाबात के पास ठीक है अधिकतर जो राजधानिया वो पुद्र रहा है और कॉ साम भी नहीं रहा है ठीक है तो गिरिवर्च और राजग्र्ण है यह दोघन sweetheart घीवार भगार्न है तो उमीता से फेंट्त्वार है लिए